हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सो लास्ट वीडियो के अंदर ये चीज़ क्लियर नहीं हो पाई थी कि आपको स्कोर कार्ड कहाँ से देखना है, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल से बताऊंगा और इसके अलावा आप लोगों को कुछ और ज़रूरी बातें बतानी है जो कि आपको अपने माइंड में रखना है ताकि जब आप काउंसलिंग कराएं तो आपको दिक्कत नहीं हो, क्योंकि अभी जो आपका आया है ये केवल स्कोर कार्ड आया है, फाइनल रिजल्ट ये नहीं है। इस चीज़ को आप लोगों को समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो हम लोग बात कर लेते हैं कि आप देखेंगे कैसे, ठीक है। तो देखिए उसके लिए मैंने यहाँ पे एक जो लिंक है वो आपको दिखेगी, ठीक है। फ़ोन में करोगे आपको तुरंत दिख जाएगी, यहाँ पे थोड़ा दिक्कत हो रहा है, नहीं शो कर रहा है, बट मैंने इसके लिए अलग से लिंक को जो है कॉपी करके फिर यहाँ पे पेस्ट करा है तो ये ओपन हो गया है। मैं इस लिंक को जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रहा हूँ और comment बॉक्स में भी पिन कर रहा हूँ, तो दोनों जगहों से आप लोग इसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे करना क्या है, आपको application number, date of birth और ये जो सिक्योरिटी पिन दिया गया इसको फिल करके और सबमिट कर देना। सबमिट करते ही जो है आपका स्कोर कार्ड आपके सामने आ जाएगा। वहाँ पे जैसे कैसा लिखा रहेगा वो बता देता हूँ मैं आपको। जैसे मान लीजिए यहाँ लिखा हुआ है पार्ट ए, ठीक है, पार्ट ए जो लिखा हुआ है यहाँ पे ये लिखा हुआ है पार्ट ए, तो नीचे कॉलम बना हुआ है और इसमें कितने नंबर आए आपके, तीस, चालीस, बीस कितने आए, और इधर लिखा रहेगा पार्ट बी, ठीक है, पार्ट बी, पार्ट बी। तो यहाँ नीचे कॉलम रहेगा और बताएगा इसमें कितना नंबर आया है, तीन सौ में से दो सौ पच्चीस आया, दो सौ पचास आया, जितना आपका आया है लाइक। और यहाँ आगे जो है टोटल रहेगा, ठीक है, टोटल यहाँ पे रहेगा कि आपका टोटल नंबर कितना आया, उसके नीचे यहाँ पे कॉलम बना हुआ है। तो इस तरीके से आपका जो रिजल्ट है वो शो करेगा। अब जो मेन बातें हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताना चाह रहा हूँ, सबसे पहली चीज़ ये कि इस स्कोर कार्ड को आप डाउनलोड करके सेव कर लीजिए। उसके बाद आपको अलग अलग यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके काउंसलिंग करवानी पड़ेगी। उसके लिए जो है आपको उनकी वेबसाइट का लिंक हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा। ईजीली आप लोग वहाँ से चीज़ों को समझ सकते हो, देख सकते हो, वेबसाइट पे जाके रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे आपको पूरा फॉर्मेट मिलेगा हाउ टू अप्लाई, ओके। तो उसको हम लोग टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे, आप लोग वहाँ से उस चीज़ को देख लीजिएगा, ओके। और हर वेबसाइट पे एक कॉलिंग नंबर दिया हुआ है, एक हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है। सो आप लोग ट्राई करिए कि अगर कोई आपकी हेल्प नहीं कर पाता है, आप किसी को फ़ोन करते हो, आपका फ़ोन रिसीव नहीं करता है, लाइक जो भी हेल्पर है जिसका आप लोग सपोर्ट, आई मीन जिसके सपोर्ट में रहते हो, तो आप लोग वेबसाइट पर भी यहाँ पर एक बार नंबर देखिएगा, कॉलिंग नंबर उनके दिए हुए हैं। सो एक बार आप वहाँ पे ट्राई कर लीजिएगा कि हमारा यहाँ पे ये दिक्कत हो रहा है, हम फॉर्म फिल कर रहे हैं, वेबसाइट पे ये एरर आ रहा है, ये एरर नहीं आ रहा है, तो वो चीज़ों को क्लियर कर देंगे। कई बार क्या होता है, जैसे यूजी में ये प्रॉब्लम फेस हुई है कि स्टूडेंट ने पेमेंट कर दिया बट स्टेटस में शो ही नहीं कर रहा है, बैंक से पेमेंट कट गया, तो ये बात तो कहीं ना कहीं चलने वाली नहीं है ना। पेमेंट कट गया, हुआ ही नहीं, और ऑलरेडी आप लोग पेमेंट ज़्यादा ले रहे हो, स्टूडेंट फिर दोबारा से उसको फिल करेगा, दोबारा से पे करेगा, तो ये तो बहुत गलत बात है ना। तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है और इसीलिए कह रहा हूँ कि आप जो है एक्टिव होके सही से अच्छे से जो है आपको फॉर्म फिल करना है। जिस भी यूनिवर्सिटी के लिए आप लोग फिल कर रहे हो। और बाकी रिजल्ट आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा। अभी केवल आपका स्कोर कार्ड आया, बिल्कुल शॉर्ट में मैंने आपको समझा दिया है, इसी तरीके से आपको दिखेगा। और इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर कर दिया, अगर नहीं देखा था तो वहाँ से देख लीजिएगा। और इसके अलावा जो आपका स्कोर कार्ड है, एडमिट कार्ड है, ठीक है, स्कोर कार्ड और एडमिट कार्ड दोनों आपके पास होना चाहिए। मैंने लास्ट वीडियो में बोला था आपको कि अगर एडमिट कार्ड नहीं है तो डाउनलोड कर लेना, अभी भी ऑप्शन आ रहा है, बाद में ऑप्शन हट गया तो कोई दिक्कत, वो अपनी मर्जी नहीं, मतलब अपना कुछ नहीं है, वो आपकी दिक्कत है, तो आप लोग उसको जो है वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। तो एडमिट कार्ड और स्कोर कार्ड दोनों आपके पास होना चाहिए। जो यूनिवर्सिटी काउंसलिंग करवाती है वो अगर आपसे दोनों मांगेगी तो फिर आप क्या फील करोगे, है ना। तो स्कोर कार्ड को आपको संभाल के रखना है। अभी इसके बेस पे आपको किसी भी यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट एडमिशन नहीं मिलेगा, आपको काउंसलिंग करवानी पड़ेगी मेरे दोस्त, आपको काउंसलिंग करवानी पड़ेगी तभी आपका एडमिशन होगा, अदरवाइज नहीं होगा। कितना ही अच्छा स्कोर आया है, ऐसे डायरेक्ट आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा, हो पाएगा, ठीक है। और मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक गूगल फॉर्म भी दिया है, तो अगर आप लोग गूगल फॉर्म को फिल करना चाहो तो उसको फिल कर सकते हो। उसमें आपको अपना स्कोर कार्ड वगैरह जो भी आया, जितना आया, आप लोग वो फिल कर सकते हो। ओके सो गाइज, इस वीडियो में तो खैर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि आप सभी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया होगा। मैं लगातार आप लोगों के लिए प्रयास कर रहा था, खूब मेहनत मैंने इस बार करी है आप लोगों के लिए खासकर, तो उम्मीद मैं तो यही करता हूँ कि यार आप लोगों का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया होगा, ठीक है, और आपको अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिले। सो गाइज होपफुली इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया।